हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है मेरे चैनल में आपका। तो फ्रेंड्स, आज हम इस वीडियो में net princess cut blouse banana सीखेंगे। तो फ्रेंड्स, वीडियो को पूरा देखें। इसके लिए देखिए नेट लिया है और ये मैन फैब्रिक है और ये अस्तर वाला फैब्रिक है। तो यहाँ पर देखिए हम इस तरीके से सबसे पहले जो पेपर पेस्टिंग है यानी ये अखबार वाला, उस पर हम कटिंग करेंगे। ये रफ स्टिच लिया है। तो देखिए इसको इस तरीके से फोल्ड करके रखना है हमें। वन साइड से फोल्ड करेंगे इस तरीके से। तो इस तरीके से फोल्ड करने के बाद देखिए यहाँ से हमने इस तरीके से चेस्ट का फोर पार्ट लेना है। हमारा चेस्ट बत्तीस इंच है तो उसका फोर पार्ट यानी कि आठ इंच लेंगे और टू पॉइंट फाइव इंच हमने यानी ढाई इंच एक्स्ट्रा लिया है मार्जिन के लिए। और यहाँ से टोटल लेंथ ली है और वन इंच प्लस करके लिया है, यानी कि तेरह इंच हमारी टोटल लेंथ है तो हमने चौदह इंच लिया है। और यहाँ से देखिए गले के लिए मार्किंग करना है तो तीन इंच पर मार्किंग कर लेंगे। अब इसके बाद देखिए यहाँ से हमें ले, लेना है मुड्ढे तीन इंच। इसके बाद देखिए यहाँ से जो मुड्ढे के आर्म होल्स होते हैं नीचा ही वो लेना है छः इंच। और इसके बाद देखिए यहाँ से चेस्ट का फोर पार्ट लेंगे, यानी बत्तीस इंच का फोर पार्ट हो जाएगा आठ इंच। और यहाँ पर ढाई इंच एक्स्ट्रा लेंगे मार्जिन के लिए। और देखिए यहाँ से आर्म होल की साइड हमें डेढ़ इंची पर एक मार्जिन करना है और इस तरीके से गोलाई आकार का शेप देना है। और यहाँ से एक सीधी लाइन ड्रॉ कर लेंगे इस तरीके से। अब इसके बाद देखिए यहाँ से हमें जो प्रिंसेस कट का शेप है उसके लिए मार्किंग करना है तो साढ़े दस इंच पर मार्किंग करेंगे और यहाँ से हमें चार इंची पर मार्किंग करना है और यहाँ पर साढ़े तीन इंची पर। अब इसके बाद देखिए दोनों मार्किंग को इस तरीके से मिला देंगे और यहाँ पर वन पॉइंट फाइव इंच पर मार्किंग करना है और ऊपर की साइड हमें दो इंच पर मार्किंग करना है इस तरीके से देखिए। अब इसको इस तरीके से मिला देंगे। अब इस शेप को हमें ऊपर की साइड देखिए थोड़ी सी गोलाई देते हुए इस तरीके से आर्म होल की साइड सेंटर वाले हिस्से में मिला देना है। अब इसके बाद फ्रेंड्स हम कटिंग कर लेंगे जहाँ से हमने मार्किंग किया तो वहाँ वहाँ से इस तरीके से देखिए कटिंग हो चुकी है। अब इसके बाद देखिए यहाँ पर हमें एक साढ़े चार इंच पर मार्किंग करना है आर्म होल्स की साइड से और यहाँ पर हमें करना है साढ़े छः इंची पर मार्किंग इस तरीके से देखिए। अब यहाँ से देखिए इस तरीके से ड्रॉ करके एक मार्किंग और कर लेना है। दोनों को इस तरीके से मिला देंगे अच्छे तरीके से। अब इसके बाद देखिए इसको ड्राई कर लेंगे और इसके बाद इसकी कटिंग कर देनी है।
अब देखिए जो प्रिंसेस कट का शेप दिया था उसकी भी कटिंग कर लेंगे। तो फ्रेंड्स यहाँ पर देखिए हमने इस तरीके से पेपर पेस्टिंग पे कटिंग की है। इसी तरीके से सेम हम जो मेन फैब्रिक है और अस्तर वाला फैब्रिक है उसकी भी कटिंग सेम इसी तरीके से करनी है। तो देखिए फैब्रिक है, इसको अच्छी तरीके से इसके ऊपर रख के कटिंग कर सकती हैं आप। देखिए यहाँ पर हमने कटिंग कर ली है दोनों फैब्रिक की, अस्तर वाले और जो मेन फैब्रिक है दोनों की कर ली है। अब इसके बाद देखिए यहाँ पर जो ऊपर वाला हिस्सा था वहाँ पर निक बनाना है। तो यहाँ पर हम नेट का यूज़ करेंगे। तो देखिए नेट को मैं इस तरीके से फोल्ड करके रखना है और जो ऊपर वाला हिस्सा है वो भी हमारा फोल्ड में है। फोल्ड देखिए और यहाँ पर हमें लगभग दो इंच बड़ा रखना है इसको और इसके बाद दो इंच बड़े से हमें कटिंग कर देनी है इस तरीके से देखिए। और साइड से भी कट कर देंगे। कट करने के बाद देखिए यहाँ हमें नेक के लिए मार्किंग करना है यहाँ पे। तो यहाँ पे टोटल तीन इंच पर मार्किंग कर लेंगे और यहाँ से देखिए चार इंच पर मार्किंग करना है। अब यहाँ से देखिए गोलाई आकार का इस तरीके का शेप देंगे और इस तरीके से कट कर देंगे। पहले हमें फैब्रिक फैब्रिक को बाद में कट करना है, पहले अखबार के फैब्रिक को कट करना है। अब इसके बाद देखिए यहाँ पर इस तरीके से हमारा जो कटिंग है हो चुकी है फ्रंट पार्ट के। अब हम यहाँ से स्टिच करना स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले सेंटर वाले हिस्से को रेडी करेंगे। तो देखिए इसके लिए हमें इस तरीके से देखिए अंदर की साइड जो सीधा वाला हिस्सा है उसे रखना है बराबर करके। अब इसके बाद देखिए इस तरीके से हम सिलाई को पेस्ट कर लेंगे। तो सारे हिस्से में अच्छी तरीके से सिलाई को पेस्ट कर लें। अब देखिए यहाँ पर हमें छोटे छोटे से कट लगाना है, इससे अच्छी तरीके से फोल्ड हो जाएगा। इस तरीके से छोटे छोटे से कट लगा लेंगे सारे हिस्से में। अब देखिए इसको इस तरीके से सीधा करेंगे। तो देखिए एकदम बराबर कर ले अच्छी तरीके से अस्तर को। देखिए इस तरीके का शेप, इस तरीके से हाथों की सहायता से आप अच्छी तरीके से इसके शेप को बनाकर कंप्लीट कर लें। अब देखिए यहाँ पर मैं जो अस्तर है उसे अटैच करना है। तो इस तरीके से स्टिच करेंगे इसको। देखिए इस तरीके से रखना है और उसके बाद इसको इस तरीके से पलट लेना है और उसके बाद यहाँ से हमें सिलाई को पेस्ट करना है। तो सारे हिस्से में देखिए अच्छी तरीके से हम सिलाई को पेस्ट करते जाएंगे।
तो सारे हिस्से में अच्छी तरीके से सिलाई को पेस्ट कर कर कंप्लीट कर लेंगे। तो देखिए यहाँ पर और जो साइड वाला हिस्सा है वहाँ पर भी सिलाई को पेस्ट कर लिया है हमने। अब इसके बाद हमें जो साइड वाले पार्ट होते हैं उनको रेडी करना है। तो इसके लिए देखिए सबसे पहले हमें इस तरीके से फैब्रिक को रखना है और सीधा करके इस तरीके से रख लेंगे अस्तर वाले फैब्रिक और मेन फैब्रिक को और इनके चारों साइड सिलाई को पेस्ट कर लेना है। तो देखिए हमने यहाँ पर पेस्ट कर लिया है चारों साइड। अब इसको इस तरीके से स्टिच करना है। देखिए तो इस तरीके से हम इसको लगाएंगे, नीचे वाली साइड से लगाना स्टार्ट करेंगे फ्रेंड्स। तो दोनों पार्टों को हमें इसी तरीके से स्टिच कर लेना है। फ्रेंड्स अगर आप चैनल पर पहली बार हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लें। देखिए फ्रेंड्स इसके बाद देखिए यहाँ से हमें दो इंच चौड़ी पट्टी लेना है, कनी कमर पट्टी, उसको भी बनाकर कंप्लीट कर लेंगे। तो देखिए यहाँ पर हमने इस तरीके से स्टिच कर लिया है इसको। अब इसके इस पट्टी को एक बार सीधा करना है और उसके ऊपर से एक सिलाई को पेस्ट करना है। अब इसके बाद देखिए इस तरीके से सीधा करेंगे और इसको अंदर की साइड फोल्ड करेंगे और इसके ऊपर से सिलाई को पेस्ट करेंगे। इस तरीके से देखिए सारे हिस्से में कंप्लीट कर लेंगे सिलाई को डालकर। तो देखिए यहाँ पर हमारी जो कमर पट्टी है वो बनकर एकदम रेडी हो चुकी है। अब इसके बाद देखिए फ्रेंड्स हमें जो ऊपर करने के उसे रेडी करना है। तो इसके लिए हमें तिरछी पट्टी चाहिए, यानी अम्ब्रेला कट टाइप की पट्टी। यहाँ पर हम इनको ज्वाइंट कर लेंगे क्योंकि फ्रेंड्स यहाँ पर थोड़े से ज़्यादा है, पट्टी थोड़ी कम है, तो इसके लिए हम इस तरीके से इनको ज्वाइंट हमें इसी तरीके से करना है। देखिए तिरछे में। अब इस तरीके से पट्टी को सेंटर वाले हिस्से से इस तरीके से फोल्ड कर लेना है और फोल्ड करने के बाद देखिए इस तरीके से डबल करके हमें इसे रॉन्ग साइड से लगाना है। ये हमारे सीधी वाली साइड आएगा वो इसका लुक और भी अच्छा आता है, इसीलिए फ्रेंड्स हम इसे रॉन्ग साइड से लगाएंगे। इस तरीके से देखिए सारे नेक में हमने इसको लगाकर कंप्लीट कर लिया है। एक्स्ट्रा पट्टी को कट कर देना है। अब इसके बाद देखिए यहाँ पर हमें छोटे छोटे से कट लगाना है। यहाँ पर देखिए सारे छोटे छोटे से हमने कट लगा लिए। अब देखिए बाहर की साइड हमें इस तरीके से फोल्ड कर देना है और ऊपर से एक सिलाई को फिस्ट कर देना है।
तो देखिए इस तरीके से फ्रेंड्स हमारा जो फ्रंट पार्ट है वो एकदम बनकर रेडी हो चुका है लगभग। तो फ्रेंड्स नेक्स्ट वीडियो में इसके बैक पार्ट की वीडियो लाऊंगी, तो फ्रेंड्स आप उसको भी ज़रूर देखें। यहाँ पर मैंने फ्रंट पार्ट बनाना बताया है। तो देखिए हमने कितनी आसान तरीके से फ्रंट पार्ट में net lagana सीखा है। तो फ्रेंड्स कमेंट करके ज़रूर बताएं कि आपको ये princess cut net blouse कैसा लगा और फ्रेंड्स कमेंट करके ज़रूर बताएं। Thank you.